Hello friends, Kiran the knitter पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। बहुत सारे व्यूवर्स की फरमाइश थी कि सिंपल वाला border जो होता है आर्म होल का वो बुनना बताया जाए। तो फ्रेंड्स इसमें देखिए मैंने ये सिंपल वाला ही बनाया है border. पहले जो वीडियोस मैंने डाले हैं वो मैंने सुई वाले border के डाले हैं जो कि आगे से अलग तरह से बनता है। तो ये सिंपल वाले border की बहुत फरमाइश थी। तो चलिए फ्रेंड्स, बहुत ईजी है ये, बट ये जो होती है ये वाली वूल थ्री प्लाई की, इसमें जैसे मैंने स्वेटर में भी बताया था कि थोड़े फंदे हमें कम उठाने होते हैं, तो border में भी इसमें थोड़े कम, कम फंदे उठाने हैं हमें, जो arm hole border बनेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, ये बहुत सुंदर बन के आया, इसकी शेप बहुत बढ़िया आई है। तो बुनना सीखते हैं कैसे करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने इसका पिछला साइड जो है, बैक साइड है स्वेटर की, ये मैंने इस वाले कलर में बनाई है। जैसे मैंने आपको बताया था कि क्रीम कलर की मेरे पास वूल कम है तो मैं इसका प्लेन बनाऊंगी पिछले वाला, तो ये मैंने प्लेन बनाया है। ये देखिए इसका आर्म होल का ये वो है, border है, सॉरी आर्म होल की ये जगह है। तो यहाँ पे ये मैंने पिछले वीडियो में बता दिया था कि मैंने यहाँ पे चार तीन दो एक ये इसकी कटिंग की है इसके लिए, आर्म होल के लिए। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, मैंने अटैच कर लिया धागा गांठ लगा के। तो दस नंबर की सिलाई यूज़ की है मैंने, जैसे मैंने नीचे वाले border में की थी, मैंने पहले वाले वीडियो में बताया था। तो इसमें देखिए हम ऐसे करते हुए फंदे उठाएंगे। इसमें ज़्यादा नज़दीक फंदे उठाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि दूसरे वाला border में हमें फंदे ज़्यादा उठाने पड़ते हैं, तो हम बहुत पास पास फंदे उठाते हैं। तो इसमें ठीक ठीक आप फंदे उठा सकते हैं। तो फ्रेंड्स ऐसे देखिए बहुत इजी है ये, ऐसे फंदे उठाते जाइए। और यहाँ पे मैं बता दूँ आपको कि एक साइड के फंदे आपको उठाने हैं। ये देखिए बहुत इजी रहता है, ऐसे गोलाई में आप जैसे जैसे चल रहा है ऐसे फंदे उठाते जाइए। तो यहाँ तक उठाते उठाते आप इसमें ये देखिए यहाँ पे एक साइड के, ये बैक साइड का बन रहा है और ये यहाँ से शोल्डर का जोड़ है तो ये फ्रंट साइड बन रहा है। तो यहाँ तक बैक साइड के जो फंदे आप साठ इसमें उठाओगे। तो फ्रेंड्स अगर आपकी वूल दूसरे टाइप की है कोई, ये जैसे थ्री प्लाई की है तो इसमें हम थोड़े फंदे उठाते हैं। अगर आपकी सिंपल वाली वूल है तो आप इसमें पैंसठ और सत्तर के बीच में यहाँ तक फंदे उठाएंगे। इसमें आप उठाएंगे साठ, इसमें थोड़े कम फंदे उठते हैं। तो ऐसे ही करते हुए मैं उठा लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ से स्टार्ट करते हुए यहाँ तक, ये देखिए ये इसका शोल्डर का जोड़ है, यहाँ तक मैंने साठ फंदे उठा लिए हैं। अब यहाँ से देखिए क्या करेंगे, देखिए, यहाँ पे आपका जोड़ है, वहाँ पे जोड़ के ऊपर एक फंदा हम उठाएँगे। देखिए ऐसे जोड़ के ऊपर एक फंदा उठा लेंगे यहाँ पे ऐसे। अब यहाँ पे इधर वाले जो आर्म होल है, ये फ्रंट साइड का, बाकी आधा वाला, इसमें आप फिर से साठ फंदे उठाएँगे। तो जैसे ये फंदे उठा रहे हैं वैसे ही आप उठाते जाइए। देखिए फंदे बहुत बढ़िया आए हैं। तो चलिए इधर के भी मैं उठाती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये फ्रंट साइड के भी इधर से फंदे उठा लिए हैं। तो अब मैं आपको बता देती हूँ, यहाँ पे मैंने साठ फंदे उठाए हैं, इधर भी साठ फंदे उठाए हैं, तो ये 120 हो गए। और एक फ्रेंड्स हमने यहाँ पे उठाया है, जैसे मैंने आपको बताया था कि शोल्डर का ये जोड़ आता है, यहाँ पे एक फंदा आपको उठाना है। तो ये टोटल साठ साठ, एक सौ बीस और एक बीच का फंदा, यानी कि एक सौ इक्कीस फंदे टोटल मैंने इसमें उठाए हैं। तो जैसे आपका कोई और होता है स्वेटर जिसमें वूल थोड़ी पतली होती है, तो उसमें आप सिंपल वाली नॉर्मल वाली वूल में आप इसमें थोड़े ज़्यादा फंदे उठाइए, यानी कि 130 से ऊपर आपको इसमें फंदे उठाने हैं पूरे टोटल 130 से 135 तक के, तो आपका शोल्डर बहुत बढ़िया आ जाएगा सिंपल वाला। तो चलिए फ्रेंड्स, फंदे हमारे उठ चुके हैं, अब हम इसको बुनना स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, पहली सिलाई जो है वो आपकी रॉन्ग साइड की तरफ आएगी, क्योंकि फंदे हमेशा राइट साइड से तरफ से उठाए जाते हैं। दूसरे शोल्डर में भी आपके राइट साइड से ही उठेंगे और फर्स्ट रो जो है रॉन्ग साइड में आएंगी। तो आप किसी भी फंदे से स्टार्ट कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। उल्टे से बुनना है उल्टे से बुनिए, सीधे से बुनना है सीधे से बुनिए। तो आपको ऐसे border स्टार्ट करना है। तो इसमें फ्रेंड्स आप दो उल्टे दो सीधे का border भी बना सकते हैं। तो मैंने शुरू में जो border बनाया है वो मेरे पास एक उल्टे एक सीधे का है, तो मैं इसमें भी वही border रखूँगी। तो यहाँ पे ये देखिए ऐसे एक उल्टा एक सीधा ऐसे बुनते हुए आप सिलाइयाँ डालते जाइए जितनी आपको डालनी है। नौ या दस सिलाइयाँ border के लिए बहुत हो जाती है। तो अब क्या करना है, बहुत इजी है। ज़्यादा वीडियो को लंबा क्यों करेंगे हम, क्योंकि अब आपको ये border बुनना है सीधे उल्टे का ऐसे, जैसे मैंने आपको दिखाया है। तो ऐसे दोनों तरफ से ये सिलाई डालेंगे, फिर उधर की तरफ से डालेंगे, ऐसे डालते हुए ये ऐसे border बना लीजिए। मैं अभी आपको दिखाती हूँ जो मैंने पहले बुन रखा है। देखिए फ्रेंड्स, ये एक शोल्डर हमने बुन रखा है, इसमें मैंने एक, एक, एक उल्टे एक सीधे का border है, जैसे मैंने आपको बताया है। बस ऐसे बुनते जाइए, नौ सिलाइयाँ या दस सिलाइयाँ डाल लीजिए। मैं जितनी सिलाइयाँ डालूंगी मैं आपको बताऊंगी। तो ये मैं बुन लेती हूँ border, फिर मैं आपको बंद करना सिखा दूंगी। बहुत ईजी है ये, कोई भी टफ नहीं है। बस आपको फंदे उठाने का पता होना चाहिए कि आपको कितने फंदे उठाने हैं, ताकि आपका ये जो border बन रहा है इसका आर्म होल का, इसमें ये झूल से ना पड़ जाएँ, वो अच्छे नहीं लगते हैं। border बिल्कुल तना हुआ होना चाहिए, वही अच्छा लगता है। तो चलिए फ्रेंड्स, ये मैं कर लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ।
देखिए फ्रेंड्स, इसमें मैंने आर्म होल का जो border बुन के कंप्लीट कर लिया है। तो मैं यहाँ पे आपको बता देती हूँ कि मैंने इसमें टोटल जो नौ सिलाइयाँ डाली हैं, नौ सिलाइयों में ये ठीक बन के आ गया है। बाकी आपकी इच्छा है आप इसमें दस या ग्यारह सिलाइयाँ जितना आपको इसकी चौड़ाई चाहिए हो आप इसमें डाल सकते हैं। तो ये देखिए मैंने उल्टी साइड से पहली सिलाई शुरू की थी, तो यहाँ पे उल्टी साइड में ही ये सिलाई ख़त्म होके आई है। अब ये सीधी साइड है, तो इसका मतलब कि इसमें नौ सिलाइयाँ मैंने डाल ली हैं। तो अब मैं आप, आपको इसको जो बंद करना है, बाइंड ऑफ करना बता देती हूँ। और फ्रेंड्स इसको बाइंड ऑफ बाइंड ऑफ आप किसी भी तरफ से कर सकते हैं। ये मैं सीधी साइड से कर कर रही हूँ, आप इसको उल्टी साइड से भी बाइंड ऑफ करें, कोई दिक्कत नहीं है। तो सिर्फ बाइंड ऑफ आपको कैसे करना है ये आप देख लीजिए। बाइंड ऑफ आपको कई लोग क्या करते हैं कि ऐसे सीधे सीधे फंदे बुनते हुए बाइंड ऑफ करते हैं। जैसे ये सीधा बुन लिया, इसको भी हम सीधा बुन लेंगे, ये उल्टा फंदा है। बट फ्रेंड्स इसमें ऐसा नहीं करेंगे, हम सीधे फंदे को सीधा बुनेंगे, उल्टे फंदे को हम उल्टा बुनेंगे। देखिए ऐसे, इसका भी मैं आपको बताऊंगी कि इसका क्या बेनिफिट होता है। तो यहाँ पे ये देखिए, इसको आप उल्टी साइड से बाइंड ऑफ करें चाहे सीधी साइड से बाइंड ऑफ करें। अब आगे का फंदा सीधा है तो हम इसमें सीधा करते हुए फंदा बुनते हुए बाइंड ऑफ करेंगे ऐसे। अब ये देखिए उल्टा फंदा है तो इसको उल्टा बुनते हुए करेंगे, उल्टा बुनेंगे, फिर इसको ऐसे ऊपर से निकालेंगे। सीधा फंदा है तो सीधा बुनेंगे इसको, तो ऐसे ऊपर से निकालेंगे। तो बस ऐसे ही करते हुए जितने भी फंदे हों फ्रेंड्स, ये देखिए आपके ये बंद होने स्टार्ट हो गए हैं। जितने भी आपके फंदे हों पूरे ये आर्म होल के फंदे आपको यहाँ तक ऐसे ही करते हुए बाइंड ऑफ करने हैं। तो इसका मैं आपको बता देती हूँ कि क्या रीज़न है कि हम ऐसे एक उल्टा एक सीधा बुनते हुए बाइंड ऑफ कर रहे हैं हम इसको। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पूरा बाइंड ऑफ कर रखा है इस वाले शोल्डर को। तो फ्रेंड्स इसमें क्या होता है कि अगर आप सीधे सीधे बुनते हुए सारे फंदे सीधे बुनते हुए बाइंड ऑफ करेंगे तो आपकी ये देखिए ये जो चेन सी बनती है, ये बाइंड ऑफ की चेन सी बनती है, ये यहाँ ऊपर की ओर आएगी। अगर आप एक सीधा एक उल्टा बाइंड ऑफ करेंगे तो ये चेन ऐसे आती है, तो इसको आप कोई प्रॉब्लम नहीं पड़ती। आप उल्टी साइड से बंद करेंगे तब भी ये चेन ऐसे ही आएगी इधर ऊपर वाली साइड। अगर सीधी तरफ से बाइंड ऑफ करेंगे तब भी चेन ऐसी ही आएगी। तो आ, सीधा सीधा बुनते हुए अगर करेंगे तो चेन यहाँ ऊपर की ओर आती है, वो अच्छी नहीं लगती है। तो आप कईयों को वो भी अच्छी लगती है, आप अपने हिसाब से इसमें बाइंड ऑफ बना सकते हैं। तो मैं इसी तरीके से इसमें बाइंड ऑफ करती हूँ, जो कि बहुत सुंदर आता है। ये देखिए चेन ऊपर की तरफ नहीं आती है। तो अब ऐसे ही आपसे सारा बाइंड ऑफ कर लीजिए। तो बाइंड ऑफ करने के बाद जब आप सारा बाइंड ऑफ कर लेंगे तो आपका फ्रेंड्स ऐसा ऐसा ये जो शोल्डर है, ये इसका आर्म होल है, बनके तैयार हो जाएगा बहुत सुंदर। तो ये मैं कर लेती हूँ, फिर मैं एक बार आपको दिखाती हूँ।
देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसका सारा बाइंड ऑफ कंप्लीट कर लिया है। ये देखिए यहाँ तक। अब मैं आपको ऐसे सीधा करके दिखाती हूँ कि इसका arm hole border कैसे लग रहा है। देखिए फ्रेंड्स, ये मैं आपको सीधा करके दिखा रही हूँ arm hole border. आप देख सकते हैं इसमें ज़रा भी झोल नहीं है, बहुत ही सुंदर तना हुआ border बन के आया है। कई लोग बनाते हैं उसमें झोल आ जाते हैं, उसमें फंदे ज़्यादा उठ जाते हैं तो झोल आ जाते हैं। ये देखिए आप देख सकते हैं बिल्कुल भी झोल नहीं है border में। ये इसकी सीधी साइड है और ये इसकी उल्टी साइड है। देखिए बिल्कुल बहुत बढ़िया बन गया है। अब दूसरी साइड से दिखाती हूँ। ये देखिए दूसरी साइड का, इसका एक साइड का मैंने बना रखा था। तो ऐसा border आपका आना चाहिए जिसमें बिल्कुल भी झोल ना हो। ये देखिए मैं इसको बिल्कुल भी खींच नहीं रही हूँ, आपके सामने है। ये देखिए बिल्कुल बहुत बढ़िया सीधा तना हुआ border है दोनों तरफ से, बिल्कुल भी झोल नहीं है। तो अब आप बना लीजिए, ऐसे ही आपका border भी आना चाहिए, झोल नहीं आना चाहिए border में, वो अच्छा नहीं लगता है झोल। तो अब आप भी बनाइए और please subscribe, like and share. Thank you.